दोस्तों, साउथ के 10 Muslim एक्टर्स जिनके बारे में आप नहीं जानते होंगे। दोस्तों, साउथ इंडियन एक्टर्स के फ़ैन फॉलोइंग सिर्फ़ साउथ में नहीं, बल्कि बॉलीवुड से लेकर नेपाल, चीन, दुबई और अमेरिका जैसे देशों में बहुत ज़्यादा है। और आज के समय में साउथ इंडियन एक्टर्स की फ़ैन फॉलोइंग उनकी कमाल की फ़िल्मों की वजह से है। सभी देशों में बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से बढ़ रही है। इसीलिए आज हम साउथ के उन एक्टर्स के बारे में बात करेंगे जो कि मुस्लिम हैं। इनमें से कुछ तो ऐसे भी हैं जो नाम से हिंदू लगते हैं, पर असलियत में वो मुसलमान हैं। इसीलिए आज के इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नंबर दस, आर्य। दोस्तों, साउथ के स्मार्ट और इंटेलिजेंट एक्टर आर्य भी मुस्लिम कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, जिनका असली नाम है जमशाद सैथरिकत और ये भी लोगों के साउथ के फेवरेट एक्टर्स में से एक हैं, क्योंकि दोस्तों, इनकी एक्टिंग इतनी कमाल की होती है कि उनके फैंस का दिल खुश हो जाता है और फैंस उनकी अगली फ़िल्म का बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। इन्होंने कई कमाल की फ़िल्मों में काम किया है, जिनमें से उनकी कुछ फ़िल्मों के नाम हैं टैडी, एनिमी और गावा मुन्नी। और इसी के साथ ही बहुत सी ज़बरदस्त फ़िल्में हैं। नंबर नौ, ममूती। दोस्तों, ममूती एक प्रसिद्ध मलयालम फ़िल्म इंडस्ट्री के एक्टर हैं। इनका असली नाम मोहम्मद कुट्टी मंडी परमबली इस्माइल है। ममूती ने अपना एक्टिंग करियर उन्नीस सौ उनासी में मलयालम फ़िल्म इंडस्ट्री से शुरू किया था और तब से अब तक ये 380 से ज़्यादा फ़िल्मों में काम कर चुके हैं और एक मुस्लिम है। इन्होंने अपने करियर के दौरान बहुत सारे अवार्ड और नॉमिनेशंस भी जीते हैं, जैसे कि Padma Shri, Padma Bhushan, national film award, Filmfare award और कई और। दोस्तों, इन्होंने तेलुगु, तमिल, हिंदू और कन्नड़ फ़िल्मों में भी काम किया है। लोगों द्वारा ममूती की एक्टिंग को बहुत ही ज़्यादा पसंद किया जाता है और इनकी बहुत रिस्पेक्ट भी की जाती है और इन्हें मलयालम फ़िल्म इंडस्ट्री के एक बड़े सितारे के रूप में जाना जाता है। ये एक बहुत ही फ़ेमस और सक्सेसफुल एक्टर हैं और मलयालम फ़िल्म इंडस्ट्री में इनकी जगह बेहद खास है। दोस्तों, नंबर आठ, शाम। वैसे तो ये फिल्मी दुनिया में श्याम के नाम से मशहूर हैं, लेकिन असल में ये मुस्लिम हैं और इनका पूरा नाम शमशुद्दीन इब्राहिम है। इन्होंने अपने एक्टिंग करियर को लगभग 30 साल से अधिक समय तक जारी रखा और हम आपको बता दें कि शमशुद्दीन इब्राहिम ने अपने फिल्मी करियर में कई महत्वपूर्ण भूमिकाएँ निभाई हैं और अपनी एक फ़िल्म में तो एक किरदार को निभाने के लिए इन्होंने अपनी जान की भी परवाह नहीं की थी, क्योंकि ये फ़िल्म के एक एक्टर को प्ले करने के लिए बारह दिन तक जगे रहे थे और अगर उनकी जगह कोई और होता तो वो ऐसा करने के लिए कम से कम सौ बार सोचता। और यही वजह है कि आज ये फ़िल्म इंडस्ट्री में इतने सक्सेसफुल हैं। शमशुद्दीन इब्राहिम फ़िल्म में एक्टिंग करने के साथ साथ टीवी शो और रेडियो एडिटिंग में भी भाग लेते हैं।
इन्होंने फिल्मी करियर के दौरान कई नेशनल अवार्ड्स भी जीते हैं। नंबर सात, रियाज खान। दोस्तों, एक्टर और बॉडी बिल्डर रियाज खान ने बहुत सारी टॉलीवुड और कोल्ड फ़िल्मों में एक्टिंग की है और बाकी एक्टर्स की तरह रियाज भी मुस्लिम कम्युनिटी से ही बिलोंग करते हैं। अगर आपने साउथ की ज़्यादातर फ़िल्में देखी होंगी तो आपने किसी न किसी फ़िल्म में रियाज को भी ज़रूर नोटिस किया होगा, क्योंकि कई फ़िल्मों में उनकी एक्टिंग इतनी ज़बरदस्त होती है कि उन्हें देखते देखते लोगों का पेट नहीं भरता और लोग उनकी फ़िल्मों को बार बार देखने के बाद भी बोर नहीं होते। नंबर छः, रशीन रहमान। दोस्तों, रशियन रहमान रहमान के नाम से फ़ेमस है। रहमान तेलुगु फ़िल्म इंडस्ट्री के one of the top actors में से एक हैं। रहमान ने 200 से भी ज़्यादा फ़िल्मों में एक्टिंग की है। रहमान और रघु के नाम से भी ये जाने जाते हैं। अब दोस्तों, इनके इतने अलग अलग नाम इसीलिए हैं क्योंकि ये तमिल और तेलुगु फ़िल्म में भी काफ़ी ज़्यादा फ़ेमस है, जिसकी वजह से पूरी फ़िल्म इंडस्ट्री में इनका काफ़ी ज़्यादा दबदबा बना रहता है। नंबर पाँच, मोहम्मद अली बादशाह। दोस्तों, कॉमेडियन और टीवी प्रेजेंटर अली को आपने बहुत सारी साउथ की फ़िल्मों में एज अ कॉमेडियन देखा होगा। दोस्तों, हम आपको बता दें कि अली हज़ार से ज़्यादा तेलुगु फ़िल्मों में एक्टिंग कर चुके हैं। साउथ की बहुत सारी फ़िल्मों में इन्हें कॉमेडी करते हुए देखा जाता है। इनकी कॉमेडी इतनी लाजवाब होती है कि कोई भी अपने आप को हंसने से रोक नहीं पाता। अली को दो नंदी अवार्ड और दो फ़िल्म फेयर अवार्ड भी मिल चुके हैं। इन्हें साउथ का दूसरा ब्रह्म दालम भी कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने अपने करियर में इतनी फ़िल्में करी हैं कि साउथ की हर चौथी पांचवी फ़िल्म में यही नज़र आते हैं और सभी फ़िल्मों में उनकी कॉमिक टाइमिंग और कॉमेडी इतनी लाजवाब होती है कि कोई भी अपने आप को हंसने से रोक नहीं सकता। नंबर चार, नसार। अब इस लिस्ट में फोर्थ नंबर पर हैं director, producer, dubbing artist, singer और पॉलिटिशियन नसार। दोस्तों, नसार एक मुस्लिम है जिनका पूरा नाम है मोहम्मद हनीफ नसार, जिनकी एक्टिंग का तो भाई हर कोई दीवाना है। दोस्तों, आपने नसार को कई साउथ की फ़िल्मों में देखा होगा, जो कन्नड़ से लेकर मलयाली और तमिल से लेकर तेलुगु फ़िल्मों में काम कर चुके हैं। खासकर बाहुबली में इनके द्वारा निभाया गया बिज्जल देव का किरदार तो बहुत ज़्यादा फ़ेमस हुआ और बहुत सारे लोग तो उन्हें आज भी बिज्जल देव के नाम से जानते हैं। दोस्तों, नसार ज़्यादातर सीरियस रोल ही करते हैं और साउथ इंडस्ट्री में इनकी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त है और हर कोई इनका नाम बहुत अदब के साथ लेता है। ये ऐसे एक्टर हैं जो बहुत ही ज़्यादा डाउन टू अर्थ हैं। वैसे तो इन्होंने अपने करियर में बहुत सारी बड़ी बड़ी फ़िल्मों में काम किया, लेकिन इनके बावजूद भी इनके पास एटीट्यूड बिल्कुल भी नहीं है। नंबर तीन, अजमल आमिर। दोस्तों, अजमल आमिर एक फ़ेमस मलयालम और तमिल फ़िल्म एक्टर हैं। ये एक मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करते हैं। अजमल आमिर ने अपना फ़िल्म करियर 2007 में मलयालम फ़िल्म प्रणयम कलम से शुरू किया था। अजमल आमिर को नेचुरल एक्टिंग स्टाइल और वर्सेटाइल एक्टिंग के लिए जाना जाता है।
अजमल आमिर के साथ उनकी पर्सनैलिटी और लुक्स भी लोगों को काफ़ी ज़्यादा पसंद आती है, इसीलिए ये अपने फैंस के बीच काफ़ी पॉपुलर हैं और सोशल मीडिया पर भी एक्टिव रहते हैं। नंबर दो, फहाद फाजिल। दोस्तों, पिछले कुछ समय में इन्होंने अपने करियर में बहुत सारी बड़ी बड़ी फ़िल्मों में काम किया है और साउथ इंडस्ट्री ही नहीं, बल्कि पूरे भारत में इनकी एक्टिंग के लोग दीवाने हो चुके हैं। पुष्पा और विक्रम जैसी मूवीज़ में इनकी एक्टिंग को देखकर ये तो पता चल चुका है कि ये कितने ज़्यादा टैलेंटेड एक्टर हैं। इन दोनों ही मूवीज़ में फहाद फाजिल ने अपनी एक्टिंग का लोहा पूरी दुनिया को मनवा दिया। आपको बता दें, फहाद फाजिल मुस्लिम फैमिली से आते हैं, जो अपने दम पर आज बहुत सारे लोगों के दिलों पर राज कर रहे हैं। आने वाले समय में ये पुष्पा टू फ़िल्म में मेन विलेन के तौर पर नज़र आएँगे, जिसको लेकर फैंस बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं और पुष्पा के सक्सेस के बाद पुष्पा टू की हाइट भी बहुत ही तगड़ी बन चुकी है। ऐसी फ़िल्म के बाद फहाद फाजिल की पॉपुलैरिटी और भी बढ़ने वाली है। इसके अलावा और भी बहुत सारी बड़ी बड़ी मूवीज़ में फहाद फाजिल नज़र आने वाले हैं, जिसके लिए लोगों में काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट है। नंबर एक, दुलकर सलमान। ये एक फ़ेमस मलयालम और तमिल फ़िल्म इंडस्ट्री के अभिनेता हैं और ये बहुत मलयालम फ़िल्मों के कारण ही जाने जाते हैं, लेकिन ये तमिल, तेलुगु और हिंदू फ़िल्मों में भी काम कर चुके हैं। दोस्तों, ये एक मुस्लिम फैमिली से बिलोंग करते हैं। दुलकर के पिता मशहूर अभिनेता ममूटी की मलयालम फ़िल्म इंडस्ट्री के जाने माने एक्टर रह चुके हैं। दुलकर ने अपने करियर की शुरुआत 2012 में मलयालम फ़िल्म सेकंड शो से की थी और उसके बाद से वो कई प्रसिद्ध मलयालम फ़िल्मों में काम कर चुके हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।